कि अई ग्षैज तै कि अससलेंग उलेकुंट्स है वेलकम टो ली वंचैनल अधूस्त, आज हम बना रहे हैं, जट पड बनने वाल टम लॉवोन जुदधे या से बनना शुरू करते हैं यह काफी टीस्टे बनता है दो ज़िस बन जाता है टो चली यहां पर देखें टेल करम होने के लिए रख दिया है मैंने इसमें डालेंगे प्यास यहां पर मैंने लिया है एक मीडियम साइज का प्यास और साथ ही डाल देते हैं दाचिनी की प्राउन करना है अब प्यास को हमें गोल्डन ब्राउन करना है गोल्डन ब्राउन कर लिए हाई फ्लेम पर अब यह यह प्यास प्राइब हो गया है इसमें डालेंगे टमाटर तमाटर यहां पर मैंने लिए है चार मेडियम साइब पठले लम्डे कटेवे इन टमाटरों को हमें सॉफ्ट होने तब इसी तरह से कुख करना है अच्छी से सॉफ्ट होने चाहिए टमाटर तो अब हम तमाटरों को सॉफ्ट कर लेते हैं यह देखे टमाटर अच्छी से सॉफ्ट हो गए है अच्छी से फ्राइ कर लिया है इनको मैंने इसमें डालेंगे मसाले नमक लेले आप लाल मिर्च पाउडर दो चमच्छ पुड़ा से मिक्स करेंगे हैं एक चमच धनिया पाउडर एक चमच जीरा पाउडर तीन चुथाई चमच किचन की मसाला अब इन सब को हम अच्छे से मिक्स करेंगे मसाले को अब हम इसमें डालेंगे सारी सबजियां यह दीखिज्चिया दोसतों सबजियों में इंपर मैंने लिया है यह पता गोबी आलू बींस हरी मिर्च यहां पर मैंने यह अब बारी कट कर लिया है तोस्तों यहां पर मैंने गोबी आलू और बीन्स ली हैं जो सब्जी आपके घर पर आवेलेबल हो वो सब्जी के साथ आप इसको बना सकते हैं जो सब्जी आपके डाली है तो वह भी डाल सकते हैं लेकिन फूल को भी वगएर आप इसमें एक अड़ कर सकते हैं और जो भी सब्जी आपके फ्रीज में घर पर है आप उन सब्जीं से बना सकते हैं तो चलिए इसमें डाल देते हैं आलू यह एक मीडियम साइस का अलू है इसको मैंने इस तरह से तुक्डों में काट लिया है थोड़े बड़े टुक्डे काटेंगे और आलू दाल कर भी इसको हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसमें डालेंगे बीम्स क्ड़ा थोड़ा साइस तरह से बड़ा बड़ा काट लें जैसे के मैंने काता हैं और पीजार बीम्स करेंगे मिक्स करेंगे अब इसमें मैं डाल रहे हूं यह पत्ता गोबी कर सकते हैं लेकिन घर पर यह सारी सब्जियां मेरे पास अवेलेबल थी तो मैं यह सब्जियों का यूज़ कर रहे हूं यह राइस बनाने के लिए अच्छी से मिक्स करेंगे और अब इसमें डालेंगे तकरीबन दो से तीम बड़े चमच पानी थोड़ा सब्जियों को करना है ज्यादा कुक नहीं करेंगे क्योंकि चावल के साथ भी यह पकेंगे बस थोड़ा सा तकरीबन तीन से चार बड़े चमच के खरीब आप डाल दें और इसको थोड़ा सा लिड लगाकर पकने दें लो फ्लेम पर ध्यान रखे सब्जियां जादा नहीं गलनी चाहिए नहीं तो चावल के साथ पकते पकते बहुत जादा सॉक्त हो जाएंगी और हमें सब्जियां जादा सॉक्त नहीं चाहिए यह देखे दोस्तों अभी सब्जियां थोड़ा सा पक चुकी है और जो हमने पानी डाला था वो भी सूख रहा है और तेल साइट्स पर आ गया है सब्जियां को बस थोड़ा सा कुक करन दश्युंखत 單लने को फिर आधाया हमें जाधा नहीं और आधा नहीं पानी में डाले हूं जाधा यह द यहां मैं डाल रही हूं दो कप ड़ो कउस्क्प पानी हो एक पानी देके बिजा हुत्य है गहाँ हमें हमें ने यह 다मीए जिया इंटे gratuit उबल दिया है हमने और इस पानी को आप हमें उबलने देना है और उबलते वक्तごा अड़क करें तो च्लिया पानी को में उबल टायम चेंप तरेगे और अभी फाहने हो जो असमis प practitioners के लिए विगोया हुआ चावल डाल रही है अरहाँ नियों चावल कि πάूँ हनों नीं घ्रीजे Box करेंगे यह शेकर दिर डाल ज़ुआं आपर पस्तिसम आएर्क पिलंगी करते चाहिए और आधनी साहता हो झाहिए सूपता काल मुझने हु् Pepsi बाइंगी चार नाइंटी परसेंट को कहने के बाद स्क्टेक करेंगे कर नाइल को और एक दियो चाववल एह ज anlat गल चुके हैं और पानी भी सारा खतम हो चुका है तो अब हम इसको थोड़ा को मिक्स करेंगे ध्यान रखिए नीचे चिपकना नहीं चाहिए पैन में और अब इसमें डाल रहे हूं में कटा हुआ रादनिया यह भी डालकर थोड़ा को मिक्स करेंगे अब हम इसको दम पर रखेंगे लो फ्लेम पर पांच से साथ मिनित तक के लिए तो अब हम इसको दम होने के बाद चेक करते हैं और यह लीजिए यहाँ पर मैंने इसको सर्फ कर दिया है दम हो चुका है हमारे राइस और यह दिखिए तैयार है हमारे चावल और इसको गार्निश कर रहे हूं हरे धनिये के साथ दोस्तों यह एक वन पॉट डिश है इसमें सारी सब्सक्राइब चावल रहा एक ही पैन में डालकर बनाएंगे इजी हो जाएगा तो एक वन पॉट डिश है तो जरूर बनाएगे का बहुत जल्दी बन जाती है और आसानी के बन जाती है तो दोस्तों कैसा लगा आपको आज को यह रेसिपी मिक्स रेज राइस की जरूर बताएगा पसंद लाया तो वीडियो को जरू यहाया है जल्दी तो ओएड़ा थे सह बनाएगे को जाती है थूश दुचक्सी से उल्दीयो